मैं हूं amish devgan और आप देख रहे हैं वीकेंड का सबसे भरोसेमंद कार्यक्रम ये देश है हमारा। आज मैं आपके सामने इस समय की एक बहुत बड़ी खबर लेकर आया हूं। व्यूअर्स, यकीन मानिए ये इस हफ्ते की सबसे बड़ी खबर भी है, बल्कि इसे सबसे बड़ी आई ओपनर या की यानी आंखें खोलने वाली खबर कहें तो गलत नहीं होगा। बीते दिनों एक विदेशी संस्था की रिपोर्ट पर देश में काफी बवाल मचा हुआ था। सड़क से लेकर संसद तक खूब गर्मा गर्मी दिखी, लेकिन अब मैं आपको उस विवाद की जड़ में लेकर चलता हूं। इस वक्त आप एक शख्स को अपनी स्क्रीन पे देख रहे हैं। यह अमेरिका के मशहूर और ताकतवर उद्योगपति George Soros है। इनका कहना है कि जो विवाद हुआ उसकी वजह से देश का प्रधानमंत्री यानी नरेंद्र दामोदर दास मोदी राजनीतिक तौर पर बहुत कमजोर हो जाएंगे और इससे PM Modi की सत्ता पर पकड़ भी कमजोर होगी। यानी निशाने पर भारत और इसका लोकतंत्र है और मोदी इन्हें इसलिए खटक रहे हैं क्योंकि वो भारत और भारत विरोधी ताकतों के बीच खड़े हुए हैं। यानी निशाना आप पर है, मोदी बीच में खड़े हुए हैं। आपको बता दूं, George Soros की कुल संपत्ति 6.7 बिलियन डॉलर यानी साढ़े पांच खरब रुपए है से भी ज्यादा है। यानी इनके लिए कहीं भी घुसपैठ करना बहुत ज्यादा मुश्किल नहीं है और शायद इसलिए भारत की संसद, भारत की राजनीति, भारत के लोकतंत्र हर जगह चोट पहुंचाने की कोशिश हुई है। ठीक उसी तरह बीबीसी की डॉक्यूमेंट्री को भी वर्ड ऑफ गॉड यानी अंतिम सच की तरह देश के सामने पेश करने का प्रयास हुआ। इस केस में भी निशाने पर नरेंद्र मोदी थे। अब अपनी स्क्रीन पर इस शख्स को देखिए, ये ब्रिटिश सांसद बॉब ब्लैकमैन है और ये डंके की चोट पर बीबीसी की डॉक्यूमेंट्री को प्रोपेगेंडा वीडियो बता रहे हैं। लेकिन बॉब की बात कोई नहीं सुनेगा, बात सुनी जाएगी बीबीसी की या George Soros की। आखिर क्यों हम इन विदेशी साजिशों वाले जाल में फंस जाते हैं? आखिर क्यों हम दल को देश से ऊपर रख देते हैं? ये देश है हमारा में इस हफ्ते इसी मुद्दे पर, इसी गंभीर मुद्दे के ऊपर सबसे बड़ी और सार्थक चर्चा होगी। विदेशी जाल, मोदी और देश से सवाल।
क्या भारत और भारत के लोकतंत्र के खिलाफ विदेशी साजिश की गई है? क्या भारत की संसद में विदेशी ताकतों ने घुसपैठ की है?
Modi and business tycoon Adani are close allies.
Narendra Modi और businessman Adani बेहद करीबी हैं। PM Modi इस मामले में चुप हैं, लेकिन उन्हें विदेशी निवेशकों और संसद में जवाब देना होगा।
Their fate is intertwined. Adani is accused of stock manipulation and his stock collapsed like a house of cards.
यह भारत की संघीय सरकार पर प्रधानमंत्री मोदी की पकड़ को काफी कमजोर कर देगा।
विदेशी ताकत जिसके केंद्र बिंदु में है एक व्यक्ति जिनका नाम है George Soros, उन्होंने ऐलान किया है कि वो हिंदुस्तान के लोकतांत्रिक ढांचे पर चोट करेंगे। George Soros का जो ऐलान हुआ है वो ऐलान आप निश्चित रूप से बारीकी से समझें। वो हमारी डेमोक्रेसी को ध्वस्त करने का ऐलान मात्र इसलिए करते हैं ताकि उनके हैंड पिक्ड लोग सरकार चलाएं।
Mr. Soros is a, a old, rich, opinionated person sitting in New York, but he is old, rich, opinionated and dangerous.
एक और विदेशी प्रोपेगेंडा मशीन यानी बीबीसी भी इन दिनों सुर्खियों में है और गुजरात दंगों के नाम पर निशाने पर PM Modi ही है। और एक बार फिर हमारे लोग विदेशी ट्रैप में फंसकर अपने ही प्रधानमंत्री को घेरने में लगे हैं। लेकिन इन लोगों को ब्रिटिश सांसद को ध्यान से सुनना चाहिए।
So-called documentary, which is more of a propaganda uh, video, if you like, disgraceful piece of uh, shoddy journalism uh, with an attack on uh, Narendra Modi.
BBC documentary एक प्रॉपगैंडा वीडियो से ज्यादा कुछ भी नहीं। ये नरेंद्र मोदी पर हमला करने के लिए एक घटिया पत्रकारिता है। भारत के supreme court ने हर मामले की जांच की और उन्हें मोदी के खिलाफ कोई सबूत नहीं मिले।
Uh, the all important fact that the Supreme Court.
इस बीच बड़ी खबर है कि बीबीसी दफ्तरों पर आयकर विभाग के सर्वे से बड़ी जानकारियां मिली हैं। बीबीसी पर आयकर विभाग के सर्वे में गड़बड़ियों का पर्दाफाश हुआ है। सर्वे में टैक्स भुगतान में गड़बड़ी का दावा किया गया है। फंड ट्रांसफर में गड़बड़ी की खबर भी सामने आई है। सर्वे में बीबीसी पर टैक्स चोरी का आरोप लगा है। साथ ही बीबीसी पर कम आय दिखाने का भी आरोप है। सियासी विरोध को जायज ठहराया जा सकता है, लेकिन सियासी फायदे के लिए प्रोपेगेंडा फैक्ट्री के साथ हो लेना कतई जायज नहीं ठहराया जा सकता, क्योंकि सवाल देश का है।
मेरे साथ कौन कौन जुड़ा है आपको मैं परिचय करा देता हूं। आज की इस चर्चा में मेरे साथ कौन कौन जुड़ा है। मेरे साथ जुड़े हैं डॉक्टर sudhanshu Trivedi, बीजेपी के प्रवक्ता और मेंबर ऑफ पार्लियामेंट। मेरे साथ चरण सिंह सापरा है, प्रवक्ता है कांग्रेस पार्टी के और कार्यकारी अध्यक्ष है मुंबई कांग्रेस के, उनका अभिनंदन है। rajkumar bhati है समाजवादी पार्टी के नेता प्रवक्ता, उनका अभिनंदन है। मेरे साथ सैयद जवाद है, जाने माने राजनीतिक विश्लेषक, उनका अभिनंदन है। मेरे साथ shivam tyagi है, जाने माने राजनीतिक विश्लेषक, उनका अभिनंदन है। और मेरे साथ देश की जनता है, उनका अभिनंदन है। मैं इस चर्चा की शुरुआत करता हूं sudhanshu Trivedi.
एफआईआर नंबर 208 शनिवार रात 10 बजे से लगातार सिर्फ news18 india पर।